नमस्कार, आज से हम शुरू कर रहे हैं ज्योतिष विद्या पे नया शो Astro guruji, और हमारे Guruji astrologer यहाँ मौजूद हैं, यही इस शो को होस्ट करेंगे। लेकिन आज पहले शो में मैं लवीना टंडन भी आपका स्वागत करती हूँ और Guruji astrologer से इस शो के बारे में, उनके बारे में और थोड़े से ज्योतिष विद्या के बारे में जो मेरे जहन में और बहुत से लोगों के जहन में जो सवाल होते हैं वो भी करना चाहती हूँ। तो स्वागत है आपका एक बार फिर लवीना की तरफ से, और आपके लिए भी स्वागत है गुरुजी।
नमस्कार।
कैसे हैं?
बहुत अच्छे हैं।
अच्छा गुरुजी, पहले तो थोड़ी सी बातचीत आपके बारे में हो जाए, फिर आप मुझे इस शो के बारे में बताइएगा।
जी बताइए। जी।
तो पहले बताइए कि ये शो में क्या क्या होगा।
देखिए, इसमें जो ये Astro guruji शो है, इसमें मैं लोगों को बताऊंगा पहले ग्रहों के बारे में कि कौन कौन से ग्रह होते हैं और वो किस तरीके से लोगों को तंग करते हैं या उनका अच्छा करते हैं या उनकी भलाई के लिए काम करते हैं या उनकी एनहांसमेंट करते हैं। तो ग्रहों के बारे में विस्तृत रूप से जानकारी लोगों को दूंगा।
अच्छा, तो मतलब ये बाकी शो से फर्क इस तरह से है कि पहले आप लोगों को ज्योतिष विद्या या जो ग्रह होते हैं उनके बारे में बताएंगे, और फिर जो समस्याएं लोग फेस करते हैं जैसे कालसर्प योग है या फिर जो भी समस्याएं होती हैं।
जी जी, जैसे चंडाल योग है या फिर कालसर्प योग है। कालसर्प योग भी कई तरीके का होता है।
हाँ,
या फिर किसी की शादी में लेट हो रहा है, 10 साल 12 साल लेट हो जाता है,
और जो ये आपका
मांगलिक दोष है, तो उन सब चीजों के बारे में विस्तृत रूप से धीरे धीरे करके जैसे प्रोग्राम आगे बढ़ता जाएगा।
हाँ हाँ मांगलिक,
एक्चुअली मेनली मैं ये चाहता हूं कि लोगों को ज्योतिष के बारे में जो अंधकार में है, कई चीजों का पता ही नहीं है, उनको मैं उजाले में ला सकूं।
हाँ, तो भ्रांतियां दूर हों, जो गलतफहमियां हैं।
हाँ, जो उनको रियलिटी का पता लगे कि भाई कई लोग सोचते हैं कि जो लॉर्ड राहु हैं वो सिर्फ बुरा ही करते हैं, लेकिन लॉर्ड राहु बहुत अच्छा भी करते हैं।
हाँ हाँ, ठीक,
या लॉर्ड शनि के बारे में है कि भाई ऐसे करते हैं वैसे करते हैं, लेकिन क्योंकि कोई भी ज्योतिषी रियलिटी बताने में झिझकता है,
हाँ,
क्योंकि अगर कोई ग्रह आपका खराब है तो अगर आप उनके मंत्रों का जाप करें या किसी अच्छे ज्योतिषी से सलाह लें तो वो उनके ग्रहों के इफेक्ट 70 से 80% तक बैड इफेक्ट, नेगेटिविटी एलिमिनेट हो सकती है या उसमें पूरी कोशिश की जा सकती है।
अच्छा, ये बहुत,
लेकिन अगर अगर किसी पर कोई ग्रह चल रहा है, अगर वो खुद उसका उपाय करता है तो उसको ज्यादा फायदा करता है।
अच्छा, तो ये सारे सवाल तो मैं आपसे करूंगी।
जी जी।
तो ये जान लें भाई कि अब जो Astro guruji हमारा जो नया शो शुरू हो रहा है हर बृहस्पतिवार 12 बजे, उसमें ज्योतिषी और ज्योतिष के बारे में आपको ज्ञान दिया जाएगा। तो आप तैयार रहिए ज्ञान देने के लिए, क्योंकि आप हो सकता है खुद ही अपने बारे में इतना जान जाएं, इन ग्रहों के बारे में इतना जान जाएं कि गलत हाथों में भी ना पड़े। वो भी एक बहुत बड़ी बात है आजकल लोगों में।
ज्योतिष के अलावा हम लोगों को ये भी बताएंगे कि उनके हाथों में ग्रह कहाँ है और कौन से माउंटेन ऊपर या नीचे होने से क्या फर्क पड़ता है,
मतलब पामिस्ट्री, हस्तरेखा के बारे में भी।
क्योंकि हम हस्तरेखा विशेषज्ञ भी हैं।
अच्छा, तो हस्तरेखा के बारे में भी बातचीत होगी।
जी जी।
तो आपका भविष्य पूरी तरह से सुधरने वाला है <laughs> सबका। हाँ,
देखिए, अगर कोई इंसान अच्छे मन से लोगों का भला करना चाहे तो भला डेफिनेटली होता है और भगवान भी उसमें सहायक होते हैं।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। अगर सही इंटेंशन की जाए, सही मंशा से कोई काम किया जाए।
जी
तो गुरुजी आप ये प्रोग्राम करने वाले हैं और ये आपके हाथों में जाने वाला है, लेकिन थोड़ा सा मैं चाहूंगी कि आपसे आपके बारे में भी जानना चाहे कि आप कब से यहाँ पर हैं और किस तरह की विद्याओं के आप महारथी हैं।
जी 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 जी। देखिए, यहाँ पर मैं 1995 में आया था। उस टाइम मैं ब्रिटिश एयरवेज का गेस्ट था। उन्होंने मुझे बुलाया था ज्योतिष का प्रोग्राम करने के लिए और मैंने काफ़ी एयरपोर्ट्स के ऊपर रोड शो किया था और काफ़ी रोरिंग सक्सेस था, बहुत सक्सेस मिला था उसको।
जी।
तो उसके बाद से यही है, तो लगभग 21 साल होने वाले हैं जी,
अच्छा, 21 साल से आप यहाँ पर हैं और 21 साल से आप ज्योतिष, हस्तरेखा।
21 इयर्स हो गया है जी। ज्योतिष, हाँ जी, और फेस रीडिंग, और जो हमारी स्पेशलाइजेशन है, हम जो लोगों की प्रॉब्लम है उनको फिक्स करने के लिए मंत्रों का सहारा लेते हैं, जो कि बहुत ही प्योर चीज है और उसमें कोई आपके जो कर्म है या आपका जो आगे कर्म होने वाला है उसमें भी उसका कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं होता, बल्कि उसको और भी अच्छा करता है।
अच्छा अच्छा, हाँ,
जिनको आप कर्मास कहते हैं आजकल के यंग लोग, तो उनको भी बैड इफेक्ट नहीं करता है और उनको भी एनहांस करता है।
अच्छा अच्छा
तो अच्छा काम करना चाहिए जी।
अच्छा। तो मैं समझ गई कि इस शो में ना सिर्फ ज्योतिष के बारे में बल्कि हस्तरेखा, थोड़ी बहुत फेस रीडिंग और थोड़ा मंत्र शक्ति से किस तरह से अपने जीवन में सुधार लाया जा सकता है, वो उन सब चीजों पर आप थोड़ी थोड़ी जानकारी भी देंगे।
और मंत्र जी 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 जी, बिल्कुल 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 जी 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 जी।
और लोगों के ईमेल या किस तरह से लोग आपसे बात कर सकें।
देखिए, लोग हमें लैंडलाइन पर फोन भी कर सकते हैं या ईमेल से भी जानकारी ले सकते हैं।
तो इसी तरीके से होगा। ईमेल ही मेन अच्छा रहेगा। अगर आप लोगों के कुछ क्वेश्चन हैं तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं और मैं आपका उसमें शो में भी आकर जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा।
हाँ, तो ईमेल में विस्तार से लिख भी पाएंगे लोग, ये भी एक बहुत बड़ी बात।
जी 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 जी।
तो फेस रीडिंग कही आपने, थोड़ी सी मेरी कर दीजिए आप फेस रीडिंग।
देखिए, जो फेस रीडिंग है ये सब शो में करने की चीज नहीं है।
क्या होती है फेस रीडिंग? अच्छा, सीक्रेट बताएंगे ना मेरे बारे में।
ये इन सब चीजों में प्राइवेसी चाहिए and privacy must be maintain in these fields specially.
<laughs> हाँ हाँ हाँ, मतलब कुछ कुछ गड़बड़ बात है, गुरुजी बता नहीं रहे अभी। <laughs> लेकिन गुरुजी ये फेस रीडिंग कहाँ तक सही होती है
देखिए जी, ये डिपेंड करता है कि आपको तजुर्बा कितना है।
और उससे क्या क्या हम जान सकते हैं, दोनों ही सवाल है मेरे।
फेस रीडिंग से भी आप सब कुछ जान सकते हैं, उससे सर्कमस्टांसेस का पता लगता है, ग्रहों का क्या इस टाइम चल रहा है उसका पता लगता है। और जब ये तीनों चीजें इकट्ठे मिल जाती हैं, ज्योतिष, हस्तरेखा और फेस रीडिंग और मंत्र शक्ति, चार चीजें, मंत्र शक्ति से तो उसका फिक्स होने का संभावना है।
और मंत्र शक्ति हाँ
जो तीन चीजें उससे आपको प्रेसाइसली आपके सिचुएशन का पता लगता है।
हाँ
आप एग्जैक्टली पिन पॉइंट कर सकते हैं कि भाई आपकी इनकी प्रॉब्लम कहां से आ रही है, कौन सा ग्रह इनको प्रॉब्लम दे रहे हैं और उनका किस तरीके से उपाय करने से वो शांत हो जाएंगे।
हाँ, हाँ,
क्योंकि देखिए, जो ग्रह चल रहा है आप उसको 100% तो उनकी नेगेटिव रोक नहीं सकते, लेकिन अगर आप मंत्रों के द्वारा पूजा पाठ करें, दान पुण्य करें, तो उनकी 65 से 75% तक जो नेगेटिविटी है वो एलिमिनेट हो सकती
अच्छा, अच्छा, तो मगर इन तीनों विद्याओं को आप साथ में लाके, ये तो मुझे समझ में आया कि किसी भी समस्या को पहले उसकी समझना, उसकी जड़ तक जाना बहुत जरूरी है उसके उपाय से पहले, लेकिन इन तीनों का आप कैसे उपयोग कर सकते
है। जी जी। देखिए क्या होता है, काफी लोग जो पुराने हैं उनके पास टाइम बर्थ तो नहीं के बराबर है, तो फिर ज्योतिषी उसको कैसे काम कर सकता है।
हैं?
इसीलिए हस्तरेखा और फेस रीडिंग का सहारा लिया जाता है, जिससे हमें एग्जैक्टली सिचुएशन का पता हो।
अच्छा,
हमारे पास बहुत लोग आते हैं, कहते हैं, वो ये सोचते हैं कि हम फोन करेंगे और गुरुजी सारा कुछ हमें फोन पर ही इसी टाइम बता देंगे। ये सब इतना आसान नहीं है। जब आप बीमार होते हैं, कोई दर्द होता है, आप हॉस्पिटल जाते हैं, कई दफा डॉक्टरों को कई कई महीने लग जाते हैं ये पता करने में कि ये प्रॉब्लम आ कहां से रही है। तो ज्योतिष में कम से कम 3-4 दिन, 5 दिन तो लग सकता है ये अच्छे से देखने में।
अच्छा, अच्छे से,
और ये डिपेंड करता है कि आप कितना प्रिसाइसली चेक करना चाहते हैं, उसको कितना पिन पॉइंट करना चाहते हैं, क्योंकि जब तक आपको पता नहीं लगेगा आप उसका उपाय कैसे करवाएंगे।
हाँ, अच्छा, तो जैसे जब कोई ज्योतिष हमको देता है, भाई आधे घंटे दे दिए या 1 घंटे दे दिए, तो उसमें एक तो पहला चार्ट होता है, है ना, उसके बाद कई पन्ने होते हैं, तो उन सबको लेकर एक ज्योतिषी के पास जाया जाए तो क्या लेकर जाया जाए और किन चीजों से हमें सतर्क रहना चाहिए?
जी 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 जी। देखिए, अगर आप किसी ज्योतिषी के पास जाते हैं तो सबसे पहले चीज देखने वाली ये है कि वहां जाकर आपको खुद कुछ नहीं पूछना चाहिए।
अच्छा,
आप बताएं कि ज्योतिषी जी आप हमें बताइए कि अभी हमारा क्या चल रहा है और क्या होने वाला है और कोई प्रॉब्लम है तो उसको कैसे ठीक किया जाए,
नहीं वो तो हर ज्योतिषी पूछते ना, हर समय पूछते हैं कि भाई बताइए क्या पूछने आए हैं।
बताइए क्या पूछना है। क्योंकि जब पूछने वाला खुद ही पूछ लेगा फिर ज्योतिषी क्या करेगा, और आपको पता कैसे चलेगा कि ये ज्योतिषी है या कोई ठग है।
हाँ
तो इस चीज से बचने के लिए एक तो आप पहले ही अपॉइंटमेंट लेके उनके ऑफिस जाएं, तो आपको देखकर पता लग जाएगा कि क्या तरीका चल रहा है।
हाँ, अच्छा।
क्योंकि आजकल इन सब चीजों में काफी लोग हर देशों से आ रहे हैं और ये काम करते हैं, फिर कुछ दिनों में गायब हो जाते हैं, फिर उनको पुलिस ढूंढती फिरती है। तो सबसे बढ़िया बात यह है कि इंसान को अगर आपने किसी को दिखाना है या राय लेनी है, पहले उनके बारे में इंटरनेट पर थोड़ा रिसर्च करें, उससे आपको पता लग जाएगा कौन कितने सालों से कर रहा है और किस तरीके से है। जी
लेकिन अगर वो आप कह रहे हैं कि ना पूछे, हमने कई बार ऐसा होता है, हम कहते हैं कि नहीं आप बताइए, तो बोलेंगे भाई क्या बताइए, आप पहले अपनी बीमारी तो बताइए तब हम बताएंगे कि इलाज क्या है।
देखिए, जब आप डॉक्टर के पास पहले टाइम में जाते थे, हकीम लोग होते थे, वो आपकी नस पकड़ के बता देते थे कि आपकी प्रॉब्लम क्या है। तो अगर कोई रियल ज्योतिषी है तो उससे पूछने का जरूरत नहीं है, वो आपको देख के 15 मिनट में बता देगा कि आपकी कौन सी फील्ड में प्रॉब्लम है।
अच्छा,
लेकिन वो प्रॉब्लम कितनी प्रिसाइज है उसको देखने के लिए समय लगेगा।
तो पहले आप भी ज्योतिष को टेस्ट करें जाके और फिर आपको हो गया तब आप खुद करें।
जी, क्योंकि देखिए आजकल कुंडली वगैरह ये सब तो फ्री में बन जाता है कंप्यूटर में, और राशिफल वगैरह भी फ्री में मिल जाता है।
हाँ,
मेन चीज ये है कि जो एस्ट्रोलॉजिकल कंसल्टेशन होनी चाहिए उसमें आप समय निर्धारित नहीं कर सकते कि आधा घंटा या 1 घंटा, ये कोई कार ड्राइविंग टेस्ट तो है नहीं।
ओके, अच्छा, चलिए हमारा समय निर्धारित है लेकिन तो ये सेगमेंट हमारा खत्म होता है।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये सेगमेंट हमारा यहीं खत्म होता है। हमने बहुत अच्छी हमें जानकारी दी। हमको हमेशा लगता था कि हम ज्योतिष के पास जाएं, ज्योतिषी के पास, तो कुछ सवाल वो ही हमको कुछ बताएं, बाद में हम सवाल करें। बहरहाल बहुत से सवाल है हमारे जहन में, आप हमारे साथ बने रहिए और बहुत ही दिलचस्प सवाल हम अभी ज्योतिषी से, गुरुजी से करने वाले हैं, तो बने रहिए Astro guruji पर।